सिंगल डायोड कनेक्टेड था, पॉजिटिव हाफ साइकिल को अलाउ कर रहा था, नेगेटिव को ब्लॉक कर दे रहा था, तो वहाँ पे हम एक और डायोड ऐड कर देंगे, एक और डायोड ऐड कर देंगे और जो दूसरे साइकिल में फॉरवर्ड बायस में हो जाएगा। कि फुल वेव रेक्टिफायर है, फुल वेव रेक्टिफायर में ये अपना स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, एसी से कनेक्ट किया जाएगा, ज़्यादा हाई वोल्टेज नहीं होना चाहिए, इसीलिए जो है ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज़ होता है। और ये है डायोड और ये है दूसरा diode D1 and D2। और यहाँ से सेंट्रल टैपिंग कि ये अपना सर्किट है और यहाँ से सेंट्रल टैपिंग ट्रांजिस्टर के ट्रांसफार्मर के टैपिंग से ही, वाइंडिंग से ही कनेक्ट होता है ये। और ये है अपना लोड रेजिस्टेंस, जो भी है एक्सटर्नल पॉइंट, बल्ब वल्ब कुछ है उसको वहाँ से कनेक्ट कर दिया। ये अपना ट्रांसफार्मर है, यहाँ से इनपुट है, तो ये हो गया अपना इनपुट वी आई और यहाँ से है आउटपुट, तो इसके क्रॉस हमें मिलेगा आउटपुट वी ओ। तो वी ओ, अब इसमें क्या है कि ये दो पॉइंट हम लेते हैं, सेम उसी टाइप का इनपुट अपना एसी है, एसी इनपुट है, पॉजिटिव साइकिल आ रही है, पॉजिटिव साइकिल आ रही है तो मान लो एक टर्मिनल, एक टर्मिनल के रिस्पेक्ट में दूसरा हाई पे होता है, फिर कभी लो पे होता है। तो ये मान लो ये हमारे तीन पॉइंट्स हैं, ये तीन पॉइंट्स हैं A B and C, A B and C. तो ये सर्किट है। अब इस सर्किट के क्रॉस हमने कनेक्ट किया तो ये लेवल है, मान लो यहाँ से ये जीरो का लेवल है, जीरो से अब वोल्टेज अगर इंक्रीज होता है, मतलब ये जीरो पे है और उसके रेस्पेक्ट में ये पॉजिटिव पे है। पॉजिटिव हाफ साइकिल में जो है ए पॉजिटिव पे है। अब ए पॉजिटिव पे है तो ये जीरो पे है और ये पॉजिटिव पे है, इसको हम नेगेटिव या पॉजिटिव भी बोल सकते हैं कि जो टर्मिनल है भाई, हम तो पोटेंशियल डिफरेंस से मतलब है हमें, तो पोटेंशियल डिफरेंस जो है इसके रेस्पेक्ट में ये नॉर्मल लेवल है, नॉर्मल लेवल से इतना इंक्रीज हो रहा है, नॉर्मल लेवल से इतना डिक्रीज हो रहा है, तो इसको जीरो मान लेते हैं, तो जीरो से ए जो है हाई पोटेंशियल पे है। तो अभी during positive cycle, during positive cycle ये है अपना डायोड D1 और ये है अपना डायोड D2। तो during, during positive cycle, positive cycle में ए हाई पोटेंशियल पे होगा, तो इसके जो वाइंडिंग है, जो सेकेंडरी सर्किट है, सेकेंडरी सर्किट की जो वाइंडिंग है उसमें पोटेंशियल का डिफरेंस होगा और V A is more than V B is more than V C, C जो है वो लीस्ट पे होगा।
तो सी अभी लीस्ट पे होगा, बी उससे ज़्यादा है और ए बी से भी ज़्यादा है। तो इसमें अगर हम देखेंगे D1 को, तो D1 का जो पॉजिटिव है वो हाई पोटेंशियल पे है और जो नेगेटिव है वो बी से कनेक्टेड है, ये जो है बी से कनेक्टेड है। तो करंट अभी फ्लो नहीं कर रही है, करंट फ्लो होगी वो तो डिपेंड करेगा फॉरवर्ड में है कि रिवर्स में है, तब करंट फ्लो कर रही है। यहाँ से कनेक्शन है, कनेक्शन है तो इसका जो पोटेंशियल है वो बी का पोटेंशियल है, इसका हम ऐसे बोल सकते हैं कि ये पोटेंशियल ऑफ बी का है और यहाँ पे ये बी का पोटेंशियल है और ये सी का पोटेंशियल है। तो जब बी हाई पोटेंशियल पे होगा सी के कंपैरिजन में तो ये रिवर्स बायस में होगा, ये जो है रिवर्स बायस में होगा। और D1 क्या होगा, then D1, D1 in forward bias और D2 in reverse bias, D2 जो है वो रिवर्स बायस में होगा। तो D1 जो है करंट अलाउ करेगा, D1 यहाँ से करंट फ्लो होगी, ये करंट कितनी हो जाएगी, जो भी पोटेंशियल डिफरेंस होगा यहाँ पे, इसका पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ से करंट इसके थ्रू जो है फ्लो हो रही है, इस डायरेक्शन में करंट का फ्लो हुआ। तो आउटपुट में हमें करंट मिल गई इस डायरेक्शन में, एक पोटेंशियल डिफरेंस मिल जाएगा I by I by some resistance जो भी। अब साइकिल अगर रिवर्स हुई तो एक पॉजिटिव साइकिल तो क्रॉस हो गया, पॉजिटिव साइकिल यहाँ से क्रॉस हो गया। नेगेटिव साइकिल में देखेंगे अगर ड्यूरिंग नेगेटिव साइकिल, तो नेगेटिव साइकिल में पोटेंशियल का ऑर्डर रिवर्स हो जाएगा, पोटेंशियल का ऑर्डर रिवर्स हो जाएगा, ये नेगेटिव पे हो जाएगा, ए जो है वो नेगेटिव पे हो जाएगा। मतलब अभी क्या हो गया, सी जो है हाई पोटेंशियल पे है, उसके अकॉर्डिंग जो है पोटेंशियल डिक्रीज कर रहा है, तो V C at high potential, उसके बाद फिर वी बी और वी ए जो है वो लेस पे हो जाएगा। तो ऐसे केस में जो D1 होगा, देखो ए, ए लो पे हो गया बी के कंपैरिजन में, ए लो पे हो गया बी के कंपैरिजन में, तो D1 reverse bias में हो जाएगा और ये फॉरवर्ड बायस में हो जाएगा। तो D1 in forward bias, D1 in reverse bias और D2 जो है वो फॉरवर्ड बायस में, D2 जो है वो फॉरवर्ड बायस में हो जाएगा। तो ये जो है नेगेटिव साइकिल अब यहाँ से होगा तो ये करंट फ्लो होगी, तो यहाँ से जो है करंट फ्लो होगी from high potential to low potential. C high पे है बी के कंपैरिजन में, तो यहाँ से करंट जो है ऐसे फ्लो होगी। एक्सटर्नल सर्किट में करंट की डायरेक्शन सेम रहेगी, हमेशा एक ही डायरेक्शन में करंट जा रही है, इसीलिए वो क्या होगा, डायरेक्ट करंट, इसीलिए वो होगा डायरेक्ट करंट। तो ये D2 ने इसको अलाउ किया फॉरवर्ड बायस में, D2 ने नेगेटिव साइकिल को अलाउ कर दिया, करंट हमें मिल रहा है। तो इफेक्टिवली क्या होगा कि अगर हमारा ये इनपुट है, इनपुट अगर यहाँ से हम लेते हैं ये कि ये अपना इनपुट वोल्टेज है, इनपुट वोल्टेज है, और ये है टाइम। अगर रेजिस्टेंस वजिस्टेंस को जीरो लेते हैं, बहुत ज़्यादा कंसिडरेशन नहीं है, क्योंकि रेजिस्टेंस अगर कुछ होगा भाई, डायोड का भी कुछ रेजिस्टेंस होगा, ब्रांच का भी कुछ रेजिस्टेंस होगा, लोड का भी। अगर ये सारे रेजिस्टेंस जीरो मानते हैं, डायोड फायोड का फॉरवर्ड रेजिस्टेंस जीरो है अगर ऑलमोस्ट, तो जीरो मानेंगे तो क्या होगा, हमें ऑलमोस्ट सेम पोटेंशियल डिफरेंस का पीक मिलेगा। अदरवाइज क्या होगा, कुछ तो वोल्टेज कम हो जाएगा, वोल्टेज ड्रॉप आउटपुट में हमें कुछ कम मिलेगा। तो ये वी ओ हो जाएगा और ये वी टी हो जाएगा। बट जब ये पॉजिटिव है तो करंट उसी डायरेक्शन में फ्लो हो रही है, ये पॉजिटिव साइकिल मिल जाएगा। और ये कहाँ से मिलेगा, ये डी वन की वजह से मिलेगा। नेगेटिव साइकिल, नेगेटिव साइकिल को अलाउ करेगा और करंट सेम डायरेक्शन में मिलेगी, तो पोटेंशियल की वैल्यू फिर से ऐसे ये डी टू से मिलेगा, फिर ये जो साइकिल है वो डी वन अलाउ करेगा, फिर ये जो है डी टू अलाउ करेगा। तो दो डायोड अप्लाई कर दिए और दोनों डायोड जो है करंट को पास होने दे रहे हैं। तो यहाँ से अगर हम इसकी फ्रीक्वेंसी देखेंगे, ये हंड्रेड हर्ट्ज की है, तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी हंड्रेड हर्ट्ज का होगा। हंड्रेड सॉरी हंड्रेड हर्ट्ज की है तो इसके रिपीटिशन, रिपीटिंग यूनिट कितने हैं, जितने टाइम में इसका एक साइकिल कंप्लीट हो रहा है उतने में इसके क्या है, दो साइकिल कंप्लीट हो रहा है, दो साइकिल कंप्लीट हो रहा है। तो ये हो जाएगा इसका टू हंड्रेड हर्ट्ज कि ये एक रिपीटिशन कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, रिपीटिशन, रिपीटिंग यूनिट देखना है, वहां पे जीरो हो रहा था, यहाँ तो रिपीट, रिपीटिशन हाफ टाइम में ही स्टार्ट हो गया ना। ये इसका टाइम पीरियड अगर टी है तो ये तो टी बाई टू और ये है टी, मतलब जितने इसका जो टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड वो टी बाई टू है, इसका टाइम पीरियड टी है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी वन बाई टी, इसकी frequency one by T by two, मतलब टू बाई टी हो जाएगा, तो इसके कंपैरिजन में डबल हो जाएगा। तो अगर 100 हर्ट्ज की इनपुट फ्रीक्वेंसी है तो जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी होगी, आउटपुट फ्रीक्वेंसी वो 200 हर्ट्ज होगी। अगर हम एवरेज और वो आर एम एस कैलकुलेट करते हैं, V is equal to V naught sine omega t, V is equal to V naught sine omega t, ये अपना फंक्शन। यहाँ पे आउटपुट का क्या हो जाएगा भाई, output is equal to V naught sine omega t, V naught sine omega t, यही है अपना आउटपुट, बट उसका टाइम पीरियड ही रिड्यूस हो गया, उसका टाइम पीरियड ही रिड्यूस हो गया। तो अब इसकी जो एवरेज और आरएमएस फाइंड करेंगे एक साइकिल में, वो क्या करेंगे, टी बाई टू तक सेम ही वोल्टेज मिल रहा है, बट ये फंक्शन कहाँ तक होगा, टी बाई टू तक, इसका टाइम पीरियड ही हाफ हो गया। तो अब एवरेज, व्हाट इज एवरेज, तो average, average voltage, average voltage is equal to V D T, V D T by integration of D T, यहाँ पे हो जाएगा V naught sine omega t, V naught sine omega t, V naught sine omega t d t, और फ्रॉम जीरो से एक टाइम पीरियड में, इसका टाइम पीरियड ही अभी टी बाई टू है, divided by T by two, तो ये हो जाएगा we not sign का हो जाएगा minus cos omega t divided by omega, divided by omega into T by two, into T by two. तो लिमिट्स पुट करेंगे जीरो से टी बाई टू, तो ये वैल्यू जो है वो कितनी आएगी, पाई आएगा, ये ये तो टू आएगा, इसका इंटीग्रेशन कितना होगा, कॉस कॉस ओमेगा टी, यहाँ पुट करेंगे टी बाई टू, तो omega t, omega t is equal to what, omega t is equal to two pi, तो cos omega into T by two, तो ये हो जाएगा ओमेगा टी बाई टू, तो टू पाई बाई टू मतलब कॉस पाई, कॉस पाई होगा माइनस वन और ये माइनस माइनस प्लस वन, फिर माइनस ऑफ माइनस मतलब प्लस वन, तो ये वैल्यू टू आ जाएगी, तो ये हो जाएगा two, two V naught by pi, two V naught by pi.
वन।
उधर था वी नॉट बाई पाई, इधर एवरेज वैल्यू बढ़ गई, एवरेज वैल्यू बढ़ गई, आ, तो ये हो जाएगा two V naught by pi average, output का एवरेज और इनपुट का एवरेज, इनपुट का एवरेज जीरो है। आरएमएस, आरएमएस
साइन स्क्वायर हो जाएगा।
क्या हो जाएगा, V R M S, V R M S is equal to square root of mean, V square मतलब V naught square sine square omega t d t divided by integration of d t. अब ये जो है V naught sine square omega t, एक साइकिल, एक साइकिल का मतलब जीरो से T by two, T by two, और ये है क्या, ये टी बाई टू। तो भाई ये जो है इसका मुझे ये पता है average, average of sine square omega t क्या था, average of sine square omega t integration of
half.
Half.
sine square, sine square omega t, omega t d t divided by d t, यही है फॉर्मूला। किसी भी साइन स्क्वायर का एवरेज मतलब sine square d t by d t is equal to one by two पूरा। तो यहाँ पे ये तो इंटीग्रेशन किस साइकिल के लिए था, एक कंप्लीट साइकिल के लिए था, तो ये कैपिटल टी आ जाएगा, मतलब जीरो से टी तक का जो है sine square omega t d t is equal to T by two, ऐसे समझो, ठीक है, टी बाई टू। तो अब यहाँ पे मैं वही चीज यूज कर दूंगा कि ये तो सिमेट्रिकल टाइप का ग्राफ है, तो हाफ पीरियड में लेंगे, अगर हाफ पीरियड में लेंगे, हाफ पीरियड में अगर लेंगे आ, तो ये वैल्यू टी बाई फोर हो जाएगी, टी बाई टू के लिए करेंगे तो ये टी बाई फोर हो जाएगा। तो यहाँ से वी नॉट स्क्वायर कॉमन ले लो, वी नॉट कॉमन हो गया, square root of half period में ये क्या हो जाएगा T by four, T by four, और ये क्या रहेगा, ये टी बाई टू, तो ये वन बाई टू, तो ये आ जाएगा same R M S, same R M S.
सेम ही फंक्शन है, यहाँ पे सेम ही आरएमएस है, क्योंकि साइन स्क्वायर का ग्राफ भी तो वैसे ही पॉजिटिव हो जा रहा है ना, पॉजिटिव हो जा रहा है। तो यहाँ पे स्क्वायर करने पे भाई वो जो नेगेटिव वाला प्लॉट है वो भी पॉजिटिव हो जाता है, तो वैसे ही टाइप का मिलेगा। इसको स्क्वायर करो, ये जो मेरा इनपुट था इसको स्क्वायर करेंगे तो भी मुझे ऐसे ही फंक्शन मिलने वाला है। जो आउटपुट है उसको स्क्वायर करेंगे तो भी मुझे ऐसे ही फंक्शन मिलने वाला है। फंक्शन सेम टाइप का है तो आरएमएस वैल्यू भी तो सेम होगी, तो जो इनपुट का आरएमएस है वही आउटपुट का आरएमएस है। तो वी आरएमएस इस साइड भी है we not by root two और वहाँ पे है we not by root two. तो एवरेज डबल हो गया, एवरेज जो है डबल हो गया, टू उधर we not by pi था, इधर two V naught by pi है, उधर R M S V naught by two था, यहाँ R M S same input के जैसा ही है। ठीक है, तो ये हो गया फ्रीक्वेंसी और इसका इनपुट आउटपुट।
यस सर।
अब एक दूसरे टाइप का भी फुल वेव रेक्टिफायर होता है जो होता है ब्रिज रेक्टिफायर। दूसरे टाइप का फुल वेव रेक्टिफायर वो होता है ब्रिज रेक्टिफायर। तो ब्रिज, हाँ बोलो।
सर सर वो जो रिवर्स बायस में जो डायोड्स है सर, वो क्या ब्लॉक कर देंगे?
हम्म,
उधर से करंट फ्लो नहीं करेगा।
हाँ ब्लॉक, करंट फ्लो नहीं करेगा। तो ब्रिज रेक्टिफायर ऐसा होता है कि ब्रिज रेक्टिफायर मतलब व्हीटस्टोन ब्रिज टाइप का ये स्ट्रक्चर है। जैसे व्हीटस्टोन ब्रिज होता है सेम टाइप का, R one R two R three R four connect होते हैं, वैसे ही यहाँ पे ये कनेक्ट करते हैं, एक के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस और दूसरे में हमारा गैल्वेनोमीटर होता था जैसे व्हीटस्टोन ब्रिज होता था, सेम इसी टाइप का डायोड्स कनेक्टेड होंगे रेजिस्टेंस के जगह पे, तो ब्रिज रेक्टिफायर फॉर्म होगा, ब्रिज रेक्टिफायर। तो यहाँ से हम मानते हैं कि ये अपना इनपुट है, इनपुट इन द सेंस कि यहाँ पे भी वो, उम, कनेक्टेड है ट्रां-, ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर ये सब जो है। ट्रांसफार्मर तो हमेशा ही स्टेप डाउन यूज होगा क्योंकि बाहर वाला जो वोल्टेज है वो बहुत ज़्यादा है, वो डायोड के क्रॉस अगर हम कनेक्ट कर देंगे तो वो बर्न हो जाएगा, तो इसीलिए एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर बनता है, जो मॉडल वॉडल प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट अगर मान लो बनाते हो तो उसमें यूज़ होता है छोटा सा ट्रांसफार्मर। तो वो ट्रांसफार्मर जो है वोल्टेज कम कर देगा, वोल्टेज एसी ही आउटपुट रहेगा, कम वोल्टेज का रहेगा। कम वोल्टेज का है तो यहाँ पे ये डायोड ऐसे आप कनेक्टेड होते हैं, ऐसे कनेक्टेड होते हैं। ये डायग्राम थोड़ा सा दो तीन बार तुमको ड्रॉ करना पड़ेगा।
सर वो डॉटेड क्यों किए सर?
डॉटेड कनेक्ट कर रहा हूँ अभी उनको, डॉटेड नहीं किया।
इन दो दो टर्मिनल जो है ब्रिज रेक्टिफायर ऐसे याद रख सकते हो, दो सेम सेंस में होंगे ऐसे, डी एक ही सीरीज टाइप के होंगे ऐसे और ये ऐसे। तो ये D one D two, D one D two और ये जो है D three D four, D three D four, four diode use होंगे इसमें, फोर डायोड यूज होंगे। और ये जो है यहाँ से हमारा आउटपुट रेजिस्टेंस होगा, लोड रेजिस्टेंस। इसको इसके बाहर भी ड्रॉ कर सकते हैं अलग से, मतलब जैसे दो के क्रॉस अप्लाइड और दो के क्रॉस जो है हमारा आउटपुट, ऐसा होगा। तो इस टाइप का इसका डायग्राम होता है। ये अपना लोड रेजिस्टेंस है या एक्सटर्नल सर्किट है, यहाँ से जो है आउटपुट है। अब इसमें हमें ये देखना है कि पॉजिटिव साइकिल में और नेगेटिव साइकिल में कौन-कौन से डायोड एक्टिव हैं। पॉजिटिव साइकिल में और नेगेटिव साइकिल में कौन-कौन से डायोड एक्टिव हैं। ये अपना इनपुट वोल्टेज है। इनपुट वोल्टेज आया, पॉजिटिव साइकिल आई, तो ये अपने दो पॉइंट्स हैं, दो ही टर्मिनल्स हैं यहाँ पे, दो ही टर्मिनल्स हैं। तो ऐसे समझ सकते हो कि ये ए है और ये बी है, तो हम बोल सकते हैं कि ये जो है बी है, ये बी है, तो इसका ये भी जो है बी है, यहाँ से ये जो है ए है, यह जो वोल्टेज आएगा इसके क्रॉस ये कनेक्टेड है। तो इन दोनों के क्रॉस अगर हम देखेंगे तो ये जो है बी है, यहाँ से ये बी है, ये डायोड का ये है और इस पॉइंट से जो है कनेक्टेड है। दूसरा टर्मिनल यहाँ से जो पोटेंशियल डिफरेंस है तो ये ए है, ये बी है। इसमें अगर यहाँ से कनेक्टेड है तो ये ए है और इस पॉइंट से ये बी है, और यहाँ पे जो टर्मिनल्स तो होंगे वो हो जाएगा, ये ए है और ये बी है। पोटेंशियल डिफरेंस इसमें तो <clears throat> अगर यहाँ से देखते हैं कि मान लो ए जो है हाई पोटेंशियल पे है, पॉजिटिव साइकिल आई, पॉजिटिव साइकिल में ए जो है हाई पोटेंशियल पे है और बी लो पोटेंशियल पे है। ए हाई पोटेंशियल पे है और बी लो पोटेंशियल पे है। तो जब ए हाई पोटेंशियल पे है तो कौन-कौन से डायोड फॉरवर्ड बायस में है, कौन-कौन से डायोड फॉरवर्ड बायस में? ए हाई पोटेंशियल पे है, बी लो पोटेंशियल पे है, तो D one forward bias.
E one
A high potential पे है, बी लो पोटेंशियल पे है, तो D four forward bias. A high potential पे है, बी लो पोटेंशियल पे है, तो ये डी टू reverse और डी थ्री भी क्या होगा, रिवर्स बायस।
reverse bias
तो डी टू डी थ्री जो है वो रिवर्स बायस में होंगे during positive cycle, during positive cycle, during positive cycle D1 and D4 are forward bias and D2 and D3, D2 D3 in reverse bias. Positive cycle है तो पॉजिटिव साइकिल में D1 D4 forward bias में होगा, तो फॉरवर्ड बायस में ये करंट जो है इसके थ्रू फ्लो होते हुए साइड में आउटपुट के थ्रू, आउटपुट में करंट की फ्लो की डायरेक्शन ऐसे हो जाएगी। ये मार्क कर देता हूँ यहाँ से, ये कि ये पॉजिटिव साइकिल में ये करंट फॉरवर्ड बायस में हुआ तो ये करंट इसमें ऐसे ऐसे फ्लो होते हुए यहाँ से ये भी फॉरवर्ड में होगा, ये करंट को अलाउ करेगा, करंट ऐसे चली जाएगी। जब नेगेटिव साइकिल होगी, नेगेटिव साइकिल होगी मतलब जो है बी अभी लो पे आ गया, ए लो पे आ गया, बी हाई पे आ गया, तो बी जब हाई पे आएगा तो डी वन क्या होगा, डी वन रिवर्स बायस हो जाएगा। बी हाई पे होगा, ए लो पे होगा, तो डी थ्री फॉरवर्ड में होगा, और ये जो डी, हाँ, तो जो हाई पोटेंशियल पे हो जाएगा बी और लो पोटेंशियल पे हो जाएगा ए नेगेटिव साइकिल में, तो इस नेगेटिव साइकिल में डी टू और डी थ्री फॉरवर्ड में हो जाएंगे।
फॉरवर्ड बायस.
बी हाई पे हुआ during negative cycle, B high पे हो जाएगा, ए लो पे होगा, तो बी हाई पे होगा, ए लो पे होगा, ये फॉरवर्ड बायस में हो गया, यहाँ से जो है करंट फ्लो होगी, तो इसमें जो करंट की डायरेक्शन होगी यहाँ से उसमें बी हाई पे आ गया, ये लो पे, तो ये करंट ये दोनों ब्लॉक कर देंगे और ये यहाँ से होते हुए ये करंट कि जो आउटपुट रेजिस्टेंस है उस आउटपुट रेजिस्टेंस में करंट की डायरेक्शन सेम रहेगी, करंट की डायरेक्शन सेम रहेगी ऐसे कि एक साइ-, एक साइकिल में D1 D2 active है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल तक करंट फ्लो होगी, ये ब्लॉक कर देगा, रेजिस्टेंस से होते हुए D4 से होते हुए चली जाएगी।
Yes.
जब साइकिल रिवर्स होगा, नेगेटिव साइकिल होगी, during negative cycle, during negative cycle, negative cycle D1 and D4 वो क्या हो जाएंगे, रिवर्स में हो जाएंगे, ये रिवर्स बायस में हो जाएंगे, और D2 and D3 ये दोनों जो है फॉरवर्ड बायस में हो जाएंगे, दोनों फॉरवर्ड बायस में हो जाएंगे। तो करंट फ्लो होगी और एक्सटर्नल सर्किट में सेम डायरेक्शन में होगी, तो ये क्या होगा, डीसी होगी, करंट की डायरेक्शन नहीं चेंज हो रही है तो ये डीसी मिल रहा है। तो ऐसा जो है इसका वर्किंग है। इसमें जो है अगर ड्रॉ करना है, मान लो हम इनपुट सिग्नल ड्रॉ करते हैं, ये जो है इनपुट एवरेज एवरेज सब कुछ सेम रहेगा क्योंकि ये भी फुल वेव रेक्टिफायर है।
तो ये यहाँ से अपना इनपुट है और ये टाइम है और इसका जो है ये जो पल्स होगा पॉजिटिव पल्स, वो कौन अलाउ कर रहा होगा? पॉजिटिव पल्स जो अलाउड होगा, पॉजिटिव पल्स D1 और D4, D1 और D4 अप्लाई अलाउ कर रहे हैं, D1 एंड D4 के थ्रू जा रहा है। और जो नेगेटिव पल्स है वो क्या होगा, D3 एंड D2 के थ्रू जा रहा है। ये फिर से D1 एंड D4 और ये D2 एंड D3। तो ये ब्रिज रेक्टिफायर है, ब्रिज रेक्टिफायर, ठीक है। व्हीटस्टोन ब्रिज टाइप के सिमिलर इसका स्ट्रक्चर है, इसीलिए इसको बोलते हैं ब्रिज रेक्टिफायर, क्योंकि फुल वेव रेक्टिफिकेशन होता है। तो ये हमें मिल जाएगा इससे।
सर वो पोटेंशियल जो लिखा है समझा नहीं सर।
पोटेंशियल्स जो कनेक्टेड हैं जो पॉइंट्स के, कि फॉरवर्ड रिवर्स से देखने के लिए जो जो बी पॉइंट से कनेक्टेड टर्मिनल्स हैं, कि बी पॉइंट से चारों डायोड के टर्मिनल्स कि सिर्फ सिर्फ अगर वो डायोड कनेक्टेड होता, बाकी सबको अगर हम कंडक्टिंग वायर मानेंगे कि सिर्फ ये दोनों टर्मिनल हैं और वो डायोड कनेक्टेड है, तो कैसा होगा कि सिर्फ वो टर्मिनल मान लो इनिशियली, तो करंट तो बाद में फ्लो होगी ना, करंट तो बाद में फ्लो होगी, पहले तो पोटेंशियल मार्क करेंगे, करंट फ्लो होने से रेजिस्टेंस वेजिस्टेंस से कुछ ड्रॉप आएगा, तो पहले हम पोटेंशियल मार्क करेंगे ये मानते हुए कि सब कुछ बाकी सारे कंडक्टिंग है। सपोज D1 का मार्क करना है तो D1 का ए से कनेक्टेड है, ये P, और ये दूसरा जो है वो B से कनेक्टेड है। फिर D2 है, D2 का एक टर्मिनल B से कनेक्टेड है और ये जो दूसरा टर्मिनल है वो A से कनेक्टेड है। बीच वाले डायोड को भूल जाएंगे कि जो बीच वाले एक डायोड के टर्मिनल मार्क करने हैं तो बाकी सारे डायोड को कंडक्टिंग वायर मानते हुए कि कंडक्टिंग वायर है, वहां से जो है हम पोटेंशियल लोकेट कर देंगे कि हर ये यहाँ से ए ए से ये दोनों कनेक्टेड हैं, ये दोनों ए ए से कनेक्टेड हो गए, तो दूसरा टर्मिनल जो है वो बी से कनेक्टेड है, दूसरा टर्मिनल बी से कनेक्टेड है, इसका एक टर्मिनल ये ए से कनेक्टेड है और दूसरा टर्मिनल ये दोनों बी से कनेक्टेड है, ये से कनेक्टेड है।
अच्छा जी सर।
तो A B A B mark कर लेने से हाई और लो से हमें फॉरवर्ड और रिवर्स समझ में आ जाएगा कि कैसे कहीं का, ठीक है।
जी सर।
तो ये अपना रेक्टिफायर है, रेक्टिफायर तो ऐसा सर्किट दे देता है, ऐसा ब्रिज वाला तो उसमें है नहीं, और वैसे एनसीईआरटी में तो सिर्फ डायोड तक ही है।
Yes sir.
आई थिंक ये सारा रिड्यूस सिलेबस से तो बाहर ही हो गया है, सिर्फ पीएन जंक्शन पीएन डायोड उतना ही है। तो <clears throat> तो ये अपना हो गया rectifier and special purpose diode, उसकी एवरेज, ग्राफ, फ्रीक्वेंसी और सर हम्म, बोलो।
सर पॉजिटिव सर पॉजिटिव साइकिल में हमेशा ए को मतलब हाई लेना है।
हम्म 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 ए को पॉजिटिव पॉजिटिव साइकिल में जो है वो ए को जो है हाई लेंगे।
पॉजिटिव साइकिल में।
पॉजिटिव हाफ साइकिल में किसी को भी पॉजिटिव और नेगेटिव ले सकते हैं प्रोवाइडेड, बट जनरली क्या है कि ए को ही लेते हैं। पॉजिटिव नेगेटिव का ऐसा कुछ नहीं है, मतलब ये जो है ए के रेस्पेक्ट में ही ये चीज है। अगर स्पेसिफिक कुछ मेंशन्ड है कि नहीं बी को पहले लो कि पॉजिटिव में ये हाई पोटेंशियल एक्वायर करता है, तब फिर बी को लेंगे। अदरवाइज एक कन्वेंशन सेट टाइप का पैटर्न है कि टॉप वाला जो है पॉजिटिव, नीचे जो बॉटम वाला है वो नेगेटिव। ठीक है,
Yes sir.
तो ये अपना हो गया ये डायोड पार्ट। डायोड पार्ट के बाद नेक्स्ट है ट्रांजिस्टर। तो ट्रांजिस्टर एंड लॉजिक गेट, ये दो चीज़ें हैं और दोनों के साथ ही जो है सेवा समाप्त हो जाएगी अपनी सेमीकंडक्टर की। तो transistor, transistor is a transfer of resistor. Transistor जो बना है that is transfer of resistor. Transfer of resistor कैसे है, रेजिस्टेंस कैसे ट्रांसफर होता है वो भी देखेंगे सर्किट डायग्राम जब बनाएंगे तो। तो ट्रांजिस्टर का जो बेसिक एप्लीकेशन है, ट्रांजिस्टर के दो बेसिक मेन यूज हैं। बेसिक मेन यूज वो है as an amplifier and as an switch. Amplifier का मतलब है कि सिग्नल को एम्पलीफाई करता है, जैसे हमारा माइक्रोफोन है, माइक्रोफोन है, माइक्रोफोन लगा लिया, किसी ने बोला तो साउंड का जो एम्पलीट्यूड है वो इंक्रीज हो गया, साउंड का एम्पलीट्यूड इंक्रीज हो गया। तो एम्पलीफायर बनाने के लिए हम लोग ट्रांजिस्टर यूज करते हैं। ट्रांजिस्टर में सिग्नल कैसे एम्पलीफाई होता है वो यहाँ पे जब हम इक्वेशंस लिखेंगे तो समझ में आएगा। ट्रांजिस्टर जो है वो स्विच के तरह से भी एक्ट करता है। स्विच मतलब जो नॉर्मल स्विच का फंक्शन है, स्विच का फंक्शन ऑन ऑफ है। तो ऑन ऑफ मतलब क्या है कि भाई किसी गिवन वोल्टेज रेंज के लिए मुझे करंट चाहिए, किसी के लिए नहीं चाहिए। तो वैसा जो है एक लॉजिकल टाइप का, लॉजिक टाइप का भी एक्ट करता है ट्रांजिस्टर। लॉजिक गेट जिसको हम बोलते हैं लॉजिक गेट। तो लॉजिक गेट का मतलब क्या है कि गेट का सिंपल मीनिंग है कि भाई वो किसी लॉजिक के थ्रू वो अलाउ करेगा, करंट का फ्लो या वोल्टेज का फ्लो वो अलाउ करेगा। तो जितने भी हमारे कम्युनिकेशन होते हैं बेसिकली क्या है, ये सारे कम्युनिकेशन के एक पार्ट हैं। कम्युनिकेशन जितने भी होते हैं, कम्युनिकेट करना है मुझे तो कम्युनिकेट मान लो वॉइस सिग्नल है, ऑप्टिकल सिग्नल है, तो वो सारे जितने भी सिग्नल्स होते हैं उनको हम करंट वोल्टेज में कन्वर्ट कर देते हैं। करंट वोल्टेज में कन्वर्ट करने के लिए होता है डिवाइस ट्रांसड्यूसर।
ट्रांसड्यूसर जो है वो क्या करता है कि ऑडियो सिग्नल है, वीडियो सिग्नल है, ऑप्टिकल सिग्नल है, वो सारे सिग्नल्स को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। उसके बाद फिर सर्टेन लॉजिक्स के थ्रू ये क्या होंगे, ये इलेक्ट्रिकल सर्किट यहाँ पे सर्किट में मॉडिफाई होता है। अब मान लो कि एक बहुत कॉमन सा कोई क्वेश्चन भी पूछ सकता है वाइवा वाइवा में कि भाई ट्रांजिस्टर है या एज एन एम्पलीफायर है, एम्पलीफायर क्या करता है, एम्पलीफाई करता है। एम्पलीफाई मतलब एम्पलीट्यूड को इंक्रीज कर देता है। तो क्या ये एनर्जी कंजर्वेशन के अगेंस्ट है? क्या ये एनर्जी कंजर्वेशन के अगेंस्ट है कि भाई हम कम इनपुट दें और ज्यादा आउटपुट मिल जाए, एम्पलीफाई हो जाए कोई चीज? तो ऐसा तो होता नहीं है। तो कोई भी डिवाइस एनर्जी कंजर्वेशन के अगेंस्ट नहीं है। अरे क्या कोई मान लो माइक्रोफोन ही है, बिना बिजली के काम करेगा, बिना बैटरी के? तो मेरा इनपुट है, उस इनपुट को एम्पलीफाई करने के लिए वो एक्सटर्नल सोर्स से एनर्जी विड्रॉ कर रहा है और फिर आउटपुट दे रहा है। जो आउटपुट दे रहा है उतनी एनर्जी वो ले रहा है। मेरी कुछ एनर्जी है, मेरा कुछ सिग्नल है और प्लस इलेक्ट्रिसिटी जो कंज्यूम हो रही है, वो दोनों मिलके मुझे आउटपुट मिल रहा है। तो ऐसा नहीं है कि जो एम्पलीफायर है या और भी जो सर्किट हैं, ऐसा कोई वाइवा में पूछ लिया कि अच्छा ठीक है तुमने पढ़ा हुआ है ट्रांजिस्टर, हाँ ट्रांजिस्टर तो एम्पलीफायर की तरह से एक्ट करता है, तो क्या हम बोल सकते हैं उसमें ऐसा कैसे होता है कि इनपुट जो है कम होगा, कम वोल्टेज होगा, कम करंट होगी, आउटपुट हमें ज़्यादा वोल्टेज या ज़्यादा करंट मिल जाएगी। तो रीजन है कि भाई एक्सटर्नल सोर्स, पावर का सोर्स हमने कनेक्ट किया हुआ है, वो एनर्जी अपना कंज्यूम होता जाता है। कोई भी माइक्रोफोन है बिना एक्सटर्नल सोर्स के नहीं ऑपरेट करेगा। तो कोई भी डिवाइस एनर्जी कंजर्वेशन को कभी भी वॉलेट नहीं करता है। अब ट्रांजिस्टर जो है, ट्रांजिस्टर है कि किसी भी एक टाइप के सेमीकंडक्टर को अगर हम दूसरे टाइप के सेमीकंडक्टर के बीच में सैंडविच कर देते हैं, suppose a P type semiconductor is sandwiched between N type semiconductor, P type semiconductor is sandwiched between N type semiconductor, या N type semiconductor is sandwiched between P type semiconductor, N type semiconductor, ये तो ये ट्रांजिस्टर का फॉर्मेशन होना है। तो ट्रांजिस्टर जो है इस टाइप का हो जाएगा, एनपीएन और पीएनपी। पीएनएन तो नहीं होगा, ये तो डायोड ही हो जाएगा, पीएनएन, ये एनपीपी, ये भी तो डायोड हो जाएगा, पीपी एनपी सिर्फ एक ही जंक्शन है तो ये डायोड हो जाएगा। तो किसी भी एक टाइप के सेमीकंडक्टर में दूसरे टाइप का सेमीकंडक्टर अगर सैंडविच करते हैं, प्रॉपरली जो है सैंडविच किया गया, तो ट्रांजिस्टर का फॉर्मेशन होता है। अब ये ट्रांजिस्टर में हमारे दिस ट्रांजिस्टर ये है, transistor is a three terminal device, ये थ्री टर्मिनल डिवाइस है, थ्री टर्मिनल्स इसके होते हैं।
थ्री टर्मिनल्स हो गए तो हम ये बोल सकते हैं कि this transistor is equivalent to two diode. Diode दो पीएन जंक्शन बन रहा है, एक पीएन जंक्शन यहाँ बन रहा है, एक पीएन जंक्शन यहाँ बन रहा है। तो ये दो पीएन डायोड के इक्विवेलेंट है। जैसे मान लो इसको इक्विवेलेंट अगर हम डायोड की तरह से सोचें, डायोड की तरह से सोचें अपने समझने के लिए, ऐसा कुछ एग्जिस्ट नहीं करता है, अपने समझने के लिए अगर हम सोचें तो क्या हम इसको ऐसे बना सकते हैं कि this, this is what, this is NPN transistor, NPN transistor. तो एनपीएन ट्रांजिस्टर को क्या देख रहा हूं मैं, दो डायोड की तरह से, दो डायोड की तरह से, ये एक डायोड हो गया, यहाँ से ये पीएन जंक्शन है और यहाँ से ये, ये एक पीएन जंक्शन है, ये पीएन जंक्शन। तो हर ट्रांजिस्टर में दो डायोड छुपे हुए हैं, ऐसा हो गया। मान लो ये जो है ये फॉर्म हुआ है पीएनपी ट्रांजिस्टर, तो पीएनपी ट्रांजिस्टर में भी दो डायोड है इस टाइप का, एक डायोड यहाँ पे है, एक जंक्शन यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, तो मैं यहाँ पे मान सकता हूँ ये जो है दूसरा है एन और एन के बाद यहाँ से पी, तो ऐसा हो गया। तो ये ट्रांजिस्टर जो है ये थ्री टर्मिनल डिवाइस है, हम इसके इक्विवेलेंट डायोड ऐसे मान सकते हैं, इक्विवेलेंट डायोड ऐसे समझ सकते हैं। तो अब यहाँ पे दो दो जंक्शंस फॉर्म हो रहे होंगे, तो दो दो बैरियर्स होंगे, दो दो डिप्लीशन रीजन होगी, ठीक है, समझ रहे हो कि सारे प्रोसेस तो होंगे कि अगर जंक्शन का फॉर्मेशन होगा कहीं पे भी, पीएन जंक्शन आएंगे तो सेम वही चीज होगी, बैरियर होगा, डिफ्यूजन करंट होगा, ड्रिफ्ट करंट होगी, और वो सब एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे, इक्विलिब्रियम सेट हो जाएगी। फॉरवर्ड में होगा तो जीरो हो जाएगा barrier up to knee voltage के बाद, रिवर्स में होगा तो वो इनफाइनाइट हो जाएगा, बढ़ता जाएगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा, सारी प्रोसेसेस होंगे, सब कुछ होंगे। तो अब इसमें <clears throat> एक सेक्शन होता है, एक सेक्शन इसको हम बोलते हैं एमिटर, ये होता है एमिटर। अब ऐसा कुछ नहीं है कि सर राइट वाला होगा कि लेफ्ट वाला, एक, एक हुआ एमिटर। जो मिडिल वाला जो सैंडविच होता है वो सैंडविच होता है बेस, और ये दूसरा होता है कलेक्टर, एक होता है कलेक्टर। तो एमिटर, कलेक्टर एंड बेस को डिफरेंशिएट करने के लिए, डिफरेंशिएट करने के लिए, क्योंकि इसके अकॉर्डिंग, इनके नाम के अकॉर्डिंग ही इनका फंक्शन है। एमिटर मतलब क्या होगा, वो चार्ज एमिट करने वाला होगा, एमिटर में चार्ज एमिट करने वाला होगा, वहां से चार्ज कैरियर्स जाएंगे। तो जब ये चार्ज कैरियर्स को एमिट करेगा तो इसके पास क्या होंगे, बहुत ज्यादा चार्ज कैरियर्स होंगे। ज्यादा चार्ज कैरियर्स होंगे मतलब कैसे, वो डोपिंग का लेवल हाई होगा। तो एमिटर में जो है डोपिंग हाईएस्ट होती है, एमिटर में डोपिंग हाईएस्ट होती है। यहाँ पे जो है चार्ज कैरियर्स बहुत ही ज्यादा, मान लो एन पी एन टाइप का है तो ये चार्ज कैरियर्स का नंबर बहुत ही ज्यादा होगा, हाईली डोप्ड होता है, emitter is a highly doped.
कलेक्टर जो है, कलेक्टर वो चार्जेस जो एमिटर एमिट करेगा उन चार्जेस को कलेक्ट करेगा, उन चार्जेस को कलेक्ट करेगा, तो चार्ज कलेक्ट करने का इसका काम है। तो यहाँ पे जो डोपिंग का लेवल होता है वो कम होता है as compare to emitter. Emitter जो है, एमिटर के कंपैरिजन में कलेक्टर की डोपिंग उसके बाद होती है, होता है, ये कन्वेंशन है। Base, base is lightly doped, सबसे लाइटली बहुत कम होता है, दो चार इस टाइप से। बेस की डोपिंग भी बहुत कम होती है और बेस का एरिया भी बहुत थिन होता है। बेस की जो थिकनेस होती है वो भी बहुत कम होती है, क्योंकि जो भी चार्ज कैरियर आए वो ऑलमोस्ट बेस को क्रॉस करके कलेक्टर में जा सके। बेस को अगर हम थिन कर देंगे, बेस को अगर हम थिक कर देंगे तो क्या होगा, चार्ज उसको पेनिट्रेट करके नहीं जा पाएगा। कि एमीटर है ये चार्ज कलेक्ट करेगा।